नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। इत्र कारोबारी पीयूष जैन के घर से बोरों में भरी नोटों की गड्डियां और जमीन से सोना उगलने का सिलसिला थम नहीं रहा है। पहले कानपुर में कार्रवाई हुई और उसके बाद कन्नौज में, जहां अभी भी नोट की काउंटिंग और सोना निकालने की कोशिश की जा रही है। अभी तक की जानकारी के मुताबिक 280 करोड़ रुपए कैश और 125 किलो सोना समेत अरबों की संपत्ति के दस्तावेज मिल चुके हैं। GST Intelligence और आयकर विभाग ने कानपुर स्थित ठिकानों के बाद जब कन्नौज में कार्रवाई शुरू की तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि यहाँ पे दीवारों में नोटों की गड्डियां बोरों में मिल रही हैं और ज़मीन से सोना निकल रहा है। जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक कानपुर में जहां 177 करोड़ रुपए मिले थे, वहीं कन्नौज में 103 करोड़ रुपए अभी तक मिल चुके हैं और 125 किलो सोना, यानी कि 280 करोड़ रुपए कैश और 125 किलो सोना, अरबों की संपत्ति, ये लेटेस्ट दस्तावेज है। 36 लोग पीयूष जैन के घर के अंदर अभी भी छानबीन कर रहे हैं। जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक 15 अलमारी काटी जा चुकी है, जबकि 20 ताले तोड़े गए हैं। इस कटर से तिजोरी का लाकर तोड़ा गया है। कन्नौज के छिपट्टी स्थित पीयूष जैन के घर से रविवार शाम तक 125 किलो सोना मिला था। उसके बाद भी सोने की बरामदगी हुई है और कैश की भी। जैसे ही इसको लेकर के और अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।